भारत में असम राज्य के महान ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर में स्थित Bodoland टेरिटोरियल रीजन BTR के लिए एक स्वायत्त क्षेत्रीय परिषद है। बोडो ब्रह्मपुत्र घाटी के शुरुआती निवासी स्वदेशी माने जाते हैं। ये असम के सबसे बड़े जातीय भाषाई समूहों में से एक हैं। बोडो अपनी विशिष्ट और विविध विरासत, संस्कृति, भाषा, साहित्य और परंपराओं के साथ गर्वित लोगों में से हैं। आधिकारिक तौर पर बोडो कछारी अनुसूचित जनजाति सादा के रूप में मान्यता प्राप्त हैं। बोडो लोगों की भाषा को भारत के संविधान द्वारा 22 अनुसूचित भाषाओं में से एक के रूप में मान्यता प्राप्त है। 2020 में ऐतिहासिक बोडो शांति समझौते पर हस्ताक्षर ने बोडो लोगों के लिए शांति और शांति के साथ-साथ प्रगति के एक नए युग के रूप में शुरुआत की। BTR सरकार अपनी कई जन केंद्रित और उद्योग अनुकूल नीतियों के माध्यम से Bodoland के कृषि आधारित और अन्य पारंपरिक स्वदेशी उत्पादों के स्थायी औद्योगिकरण, आत्मनिर्भर वाणिज्य उद्यम, डिजिटलीकरण को बढ़ावा दे रही है।
Bodoland में पीस लाने के लिए जो इनिशिएटिव ट्वेंटी ट्वेंटी से पहले शुरू हुआ था, इसमें डायरेक्टली गृह मंत्री जी ने इसमें इंटरवेन किए थे और प्रधानमंत्री जी के आशीर्वाद से ही, मार्गदर्शन से ही ये वास्तव में ये हुआ। तो इसीलिए मैं धन्यवाद देता हूँ। और साथ ही हमारे असम के लोकप्रिय मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा जी को भी मैं धन्यवाद देता हूँ। और आपके इनिशिएटिव से ही बोरो जो रिवोल्यूशनरी ग्रुप्स और ऑल बोडो स्टूडेंट यूनियन और डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन से ये पीस एकॉर्ड एक हुआ। प्रायोरिटी में हम लोग का सबसे बड़ा मुद्दा था Bodoland में शांति लाना और सबका सुरक्षा निश्चित करना। तो उसके लिए हम लोग वेरी क्लोजली गवर्नमेंट फोर्सेस के साथ with Assam government and central government और जितने भी एजेंसीज या ऑर्गेनाइजेशन इसमें लगा हुआ है, सबसे सबके साथ मिलजुल के यहाँ पीस लाने के लिए जितना भी इनिशिएटिव हुआ इसमें हम लोग काउंसिल की तरफ से सपोर्ट किया।
BTR सरकार दो सालों का जश्न, शांति, प्रगति और सुशासन की मुख्य विशेषताएं, उपलब्धियां। BTR भूमि मेला, भूमि अधिकारों की सुरक्षा और भूमि प्रमाण पत्रों का वितरण BTR भूमि मेला के माध्यम से।
हम लोग काफ़ी फोकस कर रहे हैं एजुकेशन में। एजुकेशन में हम लोग फाउंडेशन लेवल से यूनिवर्सिटी लेवल तक कैसे क्वालिफिकेशन एजुकेशन लाएंगे, उसके लिए हम लोग काफ़ी काम कर रहे हैं। वन थाउजेंड स्कूल एडॉप्शन किया गया, फाइव हंड्रेड स्कूल हम लोग रिनोवेशन कर रहे हैं, वन हंड्रेड नया स्कूल बना रहे हैं। तो बहुत सारे एजुकेशन में हमारा काम हो रहा है।
सुपर फिफ्टी प्रोग्राम के माध्यम से BTR के प्रशासकों की अगली पीढ़ी तैयार करना। चाणक्य आईएएस अकादमी नई दिल्ली में भारतीय सिविल सेवा परीक्षा के लिए एक साल की मुफ्त आवासीय कोचिंग का लाभ उठाते हुए BTR के पचास उम्मीदवार भारत में शीर्ष नौकरशाहों को तैयार करना। मेधावी छात्रों के लिए, इंजीनियरिंग उम्मीदवारों के लिए ग्यारह महीने की उच्च गुणवत्ता वाली मुफ्त आवासीय कोचिंग और परामर्श कार्यक्रम। ओनसाई बिथांग की आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के प्रत्येक व्यक्ति को पांच हजार रुपए का एक मुश्त वित्तीय अनुदान। ज्ञान स्वरंग बिथांग की नौ हजार चार सौ छात्रों को छात्रवृत्ति के रूप में आर्थिक रूप से कमजोर प्रत्येक छात्र को पांच हजार रुपए का एक मुश्त वित्तीय अनुदान दिया गया। BTR में प्रतिदिन एक लाख किलो सुअर का मांस पैदा करने के लक्ष्य के साथ सुअर पालन को एक स्थायी और व्यवहार्य आर्थिक गतिविधि में बदलना। रागम, बोडो संस्कृति, कोकराझार साहित्यिक उत्सव, जोथुम्बा नाम का वार्षिक युवा कंक्लेव BTR के सभी जिलों के युवा नेताओं को शामिल करके सलाह देने और तैयार करने के लिए आयोजित किया जाता है। I S P L inter six schedule premier league, I S P L team Bodoland की विजेता को नेशनल लीग मैच में खेलने का मौका मिला। I S P L के बाद अब संतोष ट्रॉफी मैच BTR में आयोजित किया जाएगा। अडॉप्ट ए स्कूल प्रोग्राम के माध्यम से स्कूल के बुनियादी ढांचे में सुधार और BTR में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना। BTR में धान की खरीद के लिए पारदर्शी एवं प्रभावी ढांचा। BTR हैप्पीनेस मिशन के माध्यम से सभी समुदायों के बीच शांति और सद्भाव को बढ़ावा देना। बीटीआईडीसी के माध्यम से प्रमुख आर्थिक योजनाएं, पिग मिशन, मिशन दुग्ध धारा, रेशम उत्पादन मिशन आदि के माध्यम से आत्मनिर्भर आर्थिक अवसर विकसित करना।
गुडविल मिशन के तहत राजमार्गों, पुलों और सड़कों का तेजी से विकास। असम सरकार के साथ पांच हजार करोड़ रुपयों की स्वीकृति राशि के साथ 575 किलोमीटर की सड़कों का निर्माण किया गया। इससे BTR के सभी पांच जिलों के लोगों के जीवन में सुधार हुआ है। Bodoland के बुनकरों द्वारा बुने गए तिरंगे अरोनाई को हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को भेंट करते हुए BTR को गर्व है, जिसे उन्होंने आजादी के अमृत महोत्सव के दौरान धारण किया था।
प्रधानमंत्री जी ने बोला एक भारत श्रेष्ठ भारत, भारत को श्रेष्ठ बनाना है, विश्व गुरु बनाना है, तो उसके लिए हम लोग को मेहनत करना है, काम करना है और इसके लिए हम लोग सब तैयार है। और मैं सबको धन्यवाद देता हूँ। और 20 तारीख को सेलिब्रेशन हो रहा है, हमारा चीफ गेस्ट रहेगा हमारा महामहिम गवर्नर जी, तो असम के, तो गवर्नर जी को हम लोग स्वागत करेंगे और आके हमारे ये सेलिब्रेशन में हिस्सा लेंगे। इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। और हमारे ये सेलिब्रेशन में बैजयंत जी पंडा भी आ रहा है, मैं उनको भी धन्यवाद देता हूँ। बाकी सब Bodoland के जितने भी अधिकारियों है, स्टाफ से हम लोग इस बार गवर्नमेंट की सेलिब्रेशन में ऑल गवर्नमेंट के ब्लॉक लेवल, सर्कल लेवल के सब स्टाफ्स को हमने बुलाए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ सब लोग आएंगे और अच्छा सा सेलिब्रेशन होगा।